सितंबर माह में आचारीजी से मिलने के लिए कृपया संपर्क करें चंडीगड एक वदो सितंबर दिल्ली तीन सितंबर मुंबई 14 वद 15 सितंबर एहमदाबाद 18 वद 19 सितंबर जोदपुर 22 वद 23 सितंबर इसके अतिरिक तो टेलिफोनिक अपॉइन्मेंट भी उपलब्ध है संपर्क 095-290-2022 मेरे बेहत प्री साथियों नमशकार अभिनंदन स्वागत साथियों आज इस आर्ले सत्य में हम बात करेंगे कि क्यों बहुत लंबे रिलेशन्शिप के बाद बहुत लंबे लव अफेयर के बाद भी वो जो स्थिती है शादी में कनवर्ट नहीं हो पाती मेरे पास में मेरे अनुभव में ऐसे ऐसे केसिज आये हैं जिसमें पाँच साल से लेकर के दस दस बारह बारह सालों तक जो अफेयर था वो चला परंतु किसी भी कारण से विवाह नहीं हो पाये आखिर कब जन्म कुंडली में इस प्रकार के योग निर्मित होते हैं उन पर चर्चा करेंगे और सबसे जरूरी यदि इस प्रकार का कोई रिलेशन्शिप है जो कि बहुत लंबे समय से था परंतु अब लग रहा है कि वो शादी में कनवर्ट नहीं हो पाएगा तो कैसे उसको बचाया जा सकता है और साथ ही हम जैसा कि मेरे दर्शक जानते हैं कि हर एपिसोड के अंत में किसी एक जातक के कमेंट का उत्तर देते हैं तो आप अंत तक हमारे साथ में अवश्य बने रही है साथियों जब कोई भी रिलेशन्शिप होता है और जब उसमें गंभीरता होती है ठहराव होता है गहराई होती है तब उसकी परिनती शादी के रूप में करने की दोनों की ही इच्छा होती है जन्म कुंडली में जो तीसरा स्थान है जो तीसरा घर है इससे देखा जाता है पराक्रम या साहस और किसी भी रिलेशन्शिप को स्थाई बनाने के लिए सबसे जरूरी होता है साहस कायर विक्ती इस प्रकार का कदम नहीं उठा सकता कब ऐसा होता है इसको मैं आपको बतलाता हूँ कि आप अपनी जन्म कुंडली दिख उठाईए और परीक्षन के तौर पर मैं आपको बता रहा हूँ कि यदि तीसरे भाव में मंगल या शनी में से कोई भी एक हो पूरी बात आप गहराई से सुनिएगा तीसरे भाव में यदि मंगल या शनी इन दोनों में से कोई एक हो और साथ ही चंद्रमा या शुक्र में से कोई एक इनके साथ में युती कर रहा हो और यदि यही स्थिती नवम भाव में है तब भी ये योग निर्मित होता है मंगल या शनी में से कोई एक यहाँ पर हो और साथ ही चंद्रमा और शुक्र इन दोनों में से कोई एक प्लैनेट यहाँ पर हो अगर इस प्रकार की स्थिती किसी भी जातक की कुंडली में बनती है तो उसका जो प्रेम संबंध है बहुत लंबे समय तक चलता है बहुत वो सोच ही नहीं सकते कि इन से विवाह नहीं होगा परंतु होता इसका उल्टा है और विवाह किसी और के साथ में किसी और कारण से हो जाता है ऐसे दर्जनो दाहरण है एक महिला और एक पुरुष जो की प्रेम में थे और बहुत लंबे समय से वो प्रेम में थे परन्तु लड़की की जॉब जो है वो किसी दूरस्त स्थान पर लग जाती है और फिर वो वहीं पर रह जाती है और उसका संबंध किसी और के साथ में हो जाता है और इनका जो प्रेम संबंध है उसका पटाक शेप इस प्रकार से हो जाता है एक दूसरे उदाहरन में लड़की के जो घर वाले हैं वो बिना बताए सबको अंधेरे में रख करके उस लड़की का विवाह कहीं और कर देते हैं जबकि वो जो प्रेम संबंद था वो लगबग आठ वर्षों तक चला था ऐसे ही और भी कोई न कोई कारण बन जाता है एक केस में लड़का जो है वो विवाह करने का इच्छुक था परन्तु उसके घर पर अपने सोयम के परिवार की जिम्मेदारी इतनी आ गई कि वो चाहते हुए भी ऐसा नहीं कर पाया और उसका लगबग बारह वर्षों तेरह वर्षों का जो प्रेम संबंद था वो कुल भी आवशकता नहीं है आप मेरा बताया गया ये प्रयोग कर सकते हैं और इससे आप लाब उठा सकते हैं यदि बहुत लंबे समय तक चल रहा प्रेम संबंद आपको ऐसा लग रहा है कि अब तूटने की कगार पर है या किसी कारण से अब शादी में कनवर्ट नहीं हो सकता है तो आपको ये चमतकारी उपाए अवश्य करना चाहिए ये उपाए इस प्रकार है कि तीन पूर्णे मा तक लगातार आप दोनों को जो आप दोनों रिलेशन्शिप में है किसी भी शिव मंदिर में जाकर के अभिशेक करना चाहिए और माता पारवती और महादेव स यही प्रार्थना करनी चाहिए कि हमें जो है इस रिष्टे को विवाह में कनवर्ट करना है इसको स्थाई बनाना है तीन पूर्णि माय अर्था तो तीन माह चमतकार होता हुआ आप स्वय मनुभव करेंगे और विवाह बंधन में आप बंधेंगे तो साथियों अब हम बिला है राजपुरा पंजाब से आपने जानना चाहा है कि आपका प्रेम विवाह हो पाएगा या नहीं हो पाएगा और सरकारी नौकरी आपकी लग पाईगी या नहीं लग पाईगी जस्प्रीत जी आपकी कुंडली के विश्लेशन के बाद में ये बिलकुल स्पष्ट रूप से कहा जा सकता है कि आपके प्रेम विवाह में बहुत ज्यादा दिक्कते आएंगी इतना आसान आपके लिए नहीं होगा और सरकारी नौकरी के भी जो योग है वो बहुत ही कम है आपकी कुंडली में और उपर से आप मंगली है तो आपको कुंडली मिला करके खानदान देखे बिना विवाह नहीं करना चाहिए आपको जो उपाय में बताने जा रहा हूँ वो ये है कि जो एका दशी जो ग्यारस आती है दोनों ही पक्षों की हर माह दो ग्यारस आती है उन दोनों ग्यारस पर आपको केवल एक समय भोजन करना चाहिए और मैं भी ईश्वर से आ हमारा आज का आर रिसकती यदि आपको हमारा ये कारिक्रम बहतर जीवन की और ले जाने वाला लग रहा है तो हमारे इस चैनल को आप अवश्य सब्सक्राइब कीजिए और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुँचाने के लिए इसको शेयर कीजिए इससे भी अधिक विश पती पत्नी में मन मुटाव या तलाक तक की नौबत आ जाना संतान का प्राप्त न हो पाना नौकरी या धन प्राप्ती में बाधा आना जीवन के प्रत्तेक क्षेत्र में किसी न किसी प्रकार की बाधा आना तो आज ही अपनी जन्म पत्त्रिका का संपूर्ण विशलेशन क और पाएं समस्या से सदेव के लिए मुक्ति